नमस्कार दोस्तों एक पर सिर से आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल अच्चाराई न्यूस पर बहुत-बहुत सवगत है दोस्तों आज चुद दिन भर की फटाफट बड़ी खबरे सामने निकल के आ रहे हैं दोस्तों एक एक करके चलेंगे सभी मुख्य समचार तक आगे इसी वीडियो में पहुँचाएंगे दरासल दोस्तों पहली बड़ी सबर आप लोगों को बताते चलें दिल्ली के मंगोल पूरी में रिंकू सर्मा नाम के सक्स की हत्या के बाद राजभीतिक बयान बाजी लगातार जारी है आम आदमी पार्टी ने प्रेस कॉंफरेंस कर बीजेपी पर जोरदार हमला बोला है आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता सौरभ भारतवाज ने कहाए कि भाजपा राज में हिंदू सुरचित बिल्कUL भी नहीं है सौरभ भारतवाज ने अमिस सहा पर आरोप लगाते हुए कहाए कि हिंदू पच्चों की हत्याओं के लिए अमिस सहा सीधे तोर पर जिम्मेदार है उन्होंने कहाए कि एक कंभिर आरोप देज के ग्रहमंत्री पर लगा रहा हूँ, इन हत्याओं के लिए ग्रहमंत्री ही जिम्मेदार हैं, हमिस सहा का क्या फायदा है नहीं पता लेकिन हिंदू बच्चों की हत्याइं ना करवाएं ताकि अपनी राजनीतिक रोटी सेख सकें हिंदू मुस्लिम सिक ब्रहमर जैसी बाते करनी पड़ रही है, ये घटिया कल्चर भाजपा की देन है जहां लोगों की धरम और जाती बतानी पड़ती है, केंद्री ये ग्रहमंत्री की पूरी जिम्मेदारी मानते हुए इस्तीफा दे देना चाहिए, इस मामले में दोसिय साथिकार हनन का नोटिस आँप लोगों को बताते चले, कॉंग्रेस के लोग सभाव सदयर से, टी एन प्रतापन ने पार्टी के पूर्वधेच राहूल गांधी को डूम्स डिमेन कहे जाने से समध्नी टिपड़ी को लेगर के वित्तमंत्री निर्मला सीता रमण के खिले विशेस अधिकार हनन का नोटिस दिया है, धरासल दोस्तों आप लोगों को बताते चले वित्तमंत्री, निर्मला सीता रमण ने कहा कि कॉंग्रेस किनेता फारजी विमर्स गरते हैं, देश को तोड़ने वाली तक्तों के साथ खड़े होते हैं, और समयधानिक संस्थाओं क अपमान करते हैं, इसनी बयान पर उनको मिला है, विशेस अधिकार हनन का नोटिस दो वहीं, अगली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, सुप्रेम कोट ने कहा, प्रदर्शन करने का अधिकार कहीं भी और कभी भी नहीं हो सकता है, क्या कुछ है, पूरा मामला बत सोथित नागरित्ता कानून यानि की CEA के खिलाफ, प्रदर्शनों के दौरान सार्दनिक रास्ते पर कपजा जमाना सुईकार नहीं है, उचितम नियाले ने कहा है कि कुछ अचानक प्रदर्शन हो सकते हैं, लेकि लंबे समय तक असहमती या प्रदर्शन के लिए सार्दनि कि स्थानों पर लगातार कपजा नहीं किया जा सकता है, जिससे दूसरे लोगों के अधिकार प्रभावित हों, तो वहीं बीचे का और बड़ी अपडेट आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, आंदोलन कर रहें किसानों के खिला, बीचे पी सरकार का एक और बड़ा फै कि आंदोलन कारियों से भरबाय के लिए कानू लाएगी, दिल्ली में ग्रहे मंतरी अमिसाहा से मुलाकात के बाद खटर ने ये ऐलान किया है, तो वहीं एक और बड़ी अपडेट जान लेते हैं, नफरत को इसकदर सामाने कर दिया गया है, कि किर्केट भी इसकी चपेट मे आगया है, यह यहाँ पर कहना है राहूल कांधी का, कॉंग्रेस के पूर्वजच राहूल कांधी ने कहा है, कि पिछले कुछ बरतों में नफरत को इसकी चपेट में आगया है, उन्होंने ट्विट किया, पिछले कुछ बरतों में नफरत को इसकी चपेट में आचुका है, धारत हम सभी का है उन्हें हमारी एक्ता भंग मत करने दीजिए कॉंग्रिस की नेता राहूल गांधी ने यहाँ टिपड़ी उस वक्त की है जब देखकज घरेलू क्रिकेटर वसीम जाफर पर उत्राखंड टीम का कोच रहते हुए धार्मिक आधार पर चैन को प्राधमिता देने का आरोप लगा है यह यहाँ पर राहूल गांधी ने सीधे दोर पर B.J.P. पर सादा है निसाना और तेस भर में नफरत पहलाने का लगाया है आरोप और लोगों को बाटने का लगाया है आरोप तो वहीं इस बीच एक और बड़ी ख़बर जा लेते हैं दोस्तों बीजेपी के नेता सुपरमणियम स्वामी ने मोधी सरकार से पूछा पैंगॉंग लेग से हम पीछे हटे डेप सौंग में चीन के पीछे हटने का क्या हुआ आप लोगों को दोस्तों बताते चलें भारती जलता पाठी के नेता सुपरमणियम स्वामी ने चीन से निपटने के तरीके को लेकर के केंदर की मोधी सरकार पर सवाल खड़ा किया है स्वामी ने लग्दाप में भारतिय सेला के पीछे हटने को लेकर के भी सरकार से सवाल पूछे हैं उन्होंने ट्वीट कर नरेंदर मोधी सरकार से यहां पर कई सवाल पूछे हैं उन्होंने फैसले पर नाराज की प्रकट करते हुए कहा है कि प्रधान मंतिरी ने 2020 में कहा कि कोई आया नहीं और कोई गया नहीं चीन को यहाँ बहुत पसंद आया लेकिन यहाँ सच नहीं था स्वामी ने आगे कहा कि जनरल नर्वणे ने सैनिकों को आदिफ दिया वे LAC पार कर पैंगोंग लेक को अपने नियंतरण में ने ताकि चीनी चौकियों पर नज़ा रखी जा सके अब हम वहाँ से पीछे हट रहे हैं लेकिन डैप सौंग से चीन के पीछे हटने का आखिर क्या हुआ अभी तक नहीं हुआ है चीन बहुत खुस है देख सकते हैं राहूल कांधी ने जो आरोप लगाया था सीधे तोर पर वही आरोप यहां पर सुबर्वणियम स्वामी जोकी बीजेपी के नेता है सांसाथ है उन्होंने भी लगा दिया है मोधी सरकार पर तो वहीं एक और बड़ी अपडेट की तरफ चलते हैं दोस्तों जम्मू कश्मीर कब बनेगा पूर्ण राज जेस सवाल पर लोग सभा में ग्रह मंतरी अमिसा ने दिया है जवाब आप लोगों को दोस्तों बताते चलें केंद्री ये ग्रह मंतरी अमिसा ने कहा है कि जम्मू कश्मीर पुनर गठन संसोधन विधैकर राज के दरजे से बताया है पेट्रोल जीवी बोले 70 साल में पहली बार पेट्रोल डीजल पर इतना ज्यादा टैक्स वसूला जा रहा है आप लोगों को दोस्तों बताते चलें कॉंग्रेस के नेता दीपेंदर सिंग गुट्टा ने राज सभा में बजट 2021 पर चर्चा का हिस्सा बनते हुए बीजेपी पर कई आरोप लगाए हैं उन्होंने केंदर में 70 रूर मोदी सरकार को घेरते हुए कहा है कि इनका 7 साल का कारिकाल इसका गवाहा है कि सरकार ने बड़े बड़े नारे दिये चुनाव में इनका नारा था कि हर साल 2 करोड रोजगार देंगे उस इसाब से 14 करोड रोजगार लोगों को मिल जाने चाहिए थे लेकिन इसके विपरी इतमोदी सरकार के कारकाल में 70 साल के अब तक के रिकॉर्ड में बेरोजगारी के आंकड़े चौकाने वाले हैं इस सरकार के कारकाल में सिर्थ बेरोजगारी ने ही रिकॉर्ड नहीं तोड़ा है 70 साल में सॉलर के बुकाबले रुपिया इतने नीचे किरा है। सतर साल के रिकॉर्ड में NPA के जरिये बैंकों का करजा सबसे ज़्यादा डूबा है। इन सतर सालों में सबसे ज़्यादा करीब और अमीर में अंतर बढ़ा है। वहाँ भी इसी सरकार के कारकाल में हुआ है। एक फीजदी सबसे अमीर व्यक्तियों के बास 73% समपति केवल कोरोना काल में हुई है। 11 जो सबसे अमीर हिंदुखतानी है उनकी समपति में 13 लाग करोण का इजाफा हुआ है। इस दोरान उन्होंने देश में चल रहे किसान आंदोलन का भी मुद्दा उठाया है कॉंग्रेस के नेता ने तीनों ही कानूनों को देश के पूंजी पतियों के फायदा पहुचाने वाला बताया है। देख सकते हैं जोड़दार तरीके से कॉंग्रेस पाटी के सांसद दीपेंदर हुट डाने घेरा है राज्य सभा में बीजेपी सरकार को और कहा है कि 70 सालों में जो नहीं हुआ मोदी सरकार ने 7 साल में ही करके दिखाया है लेकिन गलत दिशा में तो वहीं तो उस्तो एक और बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें टीमसी सांसद ने लगाया बीजेपी पर जासूसी का आरोप कहा घर के बाहर बीजेपी की तरफ से तो वहीं दोस्तो अगली बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें सिवसेना ने एक बर खिर से कहा कोशियारी को वापस उलाए केंदर सरकार जी दोस्तो जिस दिन से महराष्ट्र में महाविकास अगारी की सरकार बनी है उसके और राजपाल भागत सिंग कोशियारी के बीज में घमासान की कबरे आए दिन आती रहती हैं ताजा घमासान ठाकरे सरकार दोरा कोशियारी को राज सरकार के हेलिकॉप्टर को इस्तमाल करने की इजाजत ना मिलने को लेकर के हुआ है दरासल आप लोगों को बताते चलें ठाकरे सरकार के कहना है कि नीजी याक्तरा के लिए हम उनको सरकारी हवाई जहाज क्यों मुहया कराएं इसी को लेकर के यहाँ पर राजभवन और ठाकरे सरकार के बीच में तलवारे खिच गई हैं महराश्टर बीजेपी कोशयारी के साथ खड़ी है और तो वहीं आप लोगों को बताते चलें सिवसेना ने कहा है कि राज़सरकार ने इस मामले में नियमों का ही पालन किया है तो वहीं दोस्तों सिवसेना ने अपने मुक्पत्र सामना में लिखे ताजा संपात किये में इसको लेकर के कोशियारी पर जोड़दार हमला बोला है इस लिए नियम के अनुसार सरकारी विमान का इस्तमाल नहीं की करने दिया उनको, राजपाल ही कया मुख्यमंत्री को भी निजी इस्तमाल के लिए सरकारी विमान की अनुमती की इजाजत नहीं है, यह यहाँ पर जोड़ार तरीके से हमला वोला है सिर्फेना ने, और किंदर सरकार से कहा है कि कोच यारी को वापस बुलाएं दोस्तो आज की तमाम बेहत बड़े खबरे सामने निकल के आई हैं जो हमने आप लोगों तक पहुचाई है एच आराई न्यूस के माध्यम से अगर वीडियो पखंद आये हो आप लोगों को तो इस वीडियो को लाइक कीजेगा जादा से जादा शेयर कीजेगा तकि आप सभी के दोस्त भी इन खबरों को जान सकें आप सभी का दोस्तो बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत